इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी नॉक्सेरिंच 40 इंजेक्शन एक एंटी को गुलेंट है जो हानिकारक खून के ठक्के बनना की रोकथाम करने और उसका इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है यह इस इंजेक्शन को डॉक्टर या नसद्वारा त्वचा के नीचे इंजेक्ट किया जाता है इसे मांसपेशियों में इंजेक्ट नहीं किया जाना चाहिए डोज और इलाज का समय आपकी medical condition, दवा के प्रती आपके response और आपका इलाज किसलिए किया जा रहा है, क्या आधार पर ते होते हैं यह आपकी आयू और वजन के आधार पर भी हो सकता है भले ही आपको कोई लक्षन नहीं दिख रहे हैं इस दवा को लेते रहना आवश्यक है, क्योंकि यह भविश्य में नुकसान होने से बचा रही है अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपके खून में थक्का बन सकता है इस दवा को लेने के दौरान आपको खून निकलना या चोट का जोखिम बढ़ाने वाली सभी गतिविधियों से बचना चाहिए इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट खून निकलना, सिर्दर्द, ब्लड प्लेटलेट्स बढ़ना और लीवर एंजाइम में बढ़ जाना है गंभीर सिर दर्द मस्तिश्क में खून निकलना का लक्षन हो सकता है पेट में तेज दर्द, पेट में खून निकलना का लक्षन हो सकता है खून निकलना खतरनाक हो सकता है और अक्सर इसका पता नहीं चलता है लक्षनों पर गौर करें और यदि आप चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं अगर आपको high blood pressure, diabetes है यह हाल ही में stroke आया है तो इस दवा का उप्योग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए अगर आपको कोई मौजूदा खून निकलना है तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए कुछ दवाओं का इस्तेमाल एनॉक्सरिन 40 इंजेक्शन के साथ नहीं किया जाना चाहिए आप जो अन्य दवाएं ले रहे हैं उनके बारे में अपने डॉक्टर को बताएं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यह सुरक्षित है अगर आपके शरीर का वजन कम है तो आपको खून निकलना का जोखिम अधिक हो सकता है और शराब पीने से पेट खून निकलना का जोखिम बढ़ सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद